है welcome back to SI computer zone और आप सबका स्वागत है हमारे आपके प्यारे से YouTube channel SI computer zone पर। सो हम लोग कर रहे थे operating system का लेक्चर और हमारा जो लेक्चर था वो एंड एंड में ही पहुंच चुका है। ये हमारा जो operating system का लेक्चर है वो ऑलमोस्ट ख़त्म हो चुका है और मुझे लगता है कि आज के वीडियो में अगर मैं इसे कंप्लीट ना कर पाऊँ तो अगले वीडियो में मैं इसे पूरा कंप्लीट करने के बाद हमारा जो है नया जो लेक्चर था वो ऑन होने वाला है, जो कि पेंट और उसके बाद नोटपैड और उसके बाद फिर क्या आएगा, सो Ms office आएगा। सो हम लोग इस कोर्स को तीन मंथ में करने के बारे में डिसाइड किए हैं। सो आप लोग हमारे साथ बने रहें ताकि आप लोग क्या कर सकें, आराम से हमारे इस कोर्स के मज़े ले सकें। सो आप लोग नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आप लोग का जो एग्ज़ाम है वो किस हिसाब से लिया जाए। अगर आप लोग कहिएगा एमसीक्यू बेसिस में लिया जाए तो एमसीक्यू बेसिस में लिया जाएगा, और अगर आप लोग चाहते हैं सब्जेक्टिव चाहिए, आ, कुछ लिखने का चाहिए तो वो सब्जेक्टिव बेसिस में भी लिया जा सकता है। सो आप लोग जैसा चाहेंगे वैसा हम लोग एग्ज़ाम लेने के बारे में डिसाइड करेंगे। सो operating system जैसे ही ख़त्म होगा उसके बाद एक छोटा सा एग्ज़ाम टेस्ट, मॉक टेस्ट रखा जाएगा ताकि आप लोग क्या रहें, फैमिलियर रहें कि एग्ज़ाम आखिर कैसे होने वाला है। सो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोग को एक form का form का लिंक मिल रहा होगा, वो form क्या चीज़ का है। सो वो form क्या है, वो form आपका जो है मैं आप लोग को बेसिकली थोड़ा सा इंट्रोड्यूस करा देना चाहता हूँ उस form से। सो वो form है आप लोग का सर्टिफिकेट के रिगार्डिंग। अगर आप लोग को सर्टिफिकेट चाहिए, अगर आप लोग सर्टिफिकेट के इच्छुक हैं, सो आप लोग क्या कीजिएगा, वो form को फिलअप कीजिएगा। सबमिट करने से पहले उसका एक screenshot ले लीजिएगा, ताकि क्या होगा कि वो screenshot आप हमारे चैनल सॉरी हमारे whatsapp number पे आप उसे सेंड कीजिएगा और साथ में एक नीचे लगाइएगा कि आपको क्या चाहिए, सर्टिफिकेट। सो आप क्या लिखिएगा, सर्टिफिकेट, ठीक है। सर्टिफिकेट लिखने से क्या होगा, वो form भरने के बाद भी मेरे पास आ जाता है, बट कभी-कभी क्या होता है कि form हमारे पास देर से पहुंचता है, अगर सर्वर हमारा डाउन रहता है सो हम लोग वहां तक जल्दी रीच नहीं कर पाते हैं। सो अगर आप लोगों को form के रिगार्डिंग कुछ प्रॉब्लम हो सो आप हमें डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे whatsapp number पे, जो आप लोग को शो हो रहा होगा। आज हमारा नेट जो है वो स्लो है, सो इसे हम लोग बेसिकली क्लोज ही कर देते हैं ताकि इसे हम एंड में दिखाऊंगा। सो आज का क्लास हम लोग स्टार्ट करते हैं और आज के क्लास में हम लोग पढ़ने जा रहे हैं सबसे पहले settings. तो settings स्टार्ट कहाँ से करें? Settings स्टार्ट करने के लिए आप लोग सिंपली आइए यहाँ पे स्टार्ट वाले कॉर्नर में, और यहाँ पे आपको एक दिख रहा होगा सेटिंग का ऑप्शन। वो सेटिंग में चूज करने के बाद उसे जब आप चूज कीजिएगा तो आपके पीसी पे, आपके लैपटॉप पे, आपके कंप्यूटर पे ऐसा कुछ डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। जो डायलॉग बॉक्स ये जो आपको दिख रहा है, ये जो आपके स्क्रीन में जो एक सेटिंग का पॉपअप खुल गया, इसमें आपको बहुत सारा जो है सेटिंग्स मिल सकते हैं। जैसे यहाँ सिस्टम सेटिंग्स है, और सिस्टम सेटिंग्स में आपको हम लोगों ने कुछ बताया ही था कि डिस्प्ले सेटिंग कैसे किया जाता है। साउंड सेटिंग में आते हैं, सो साउंड सेटिंग में आप लोगों को क्या मिल रहा है वो देख लीजिए। यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं, choose your output device. So हमारा आउटपुट डिवाइस क्या है अभी फ़िलहाल, हमारा जो है स्पीकर ना होके क्या हेडफोन है, क्योंकि हम अभी माइक इंजेक्ट किए हुए हैं अपने वो जहाँ पे होता है स्पीकर इंजेक्ट किया जाता है उस जगह पे, ठीक है। उसके बाद ये हमारा वॉल्यूम बटन है जिसे हम लोग कम या अधिक कर सकते हैं। जिसके बाद यहाँ पे आपको ट्रबल सूट मिल रहा है। इट मीन्स कि अगर आपको कोई चीज़ का प्रॉब्लम हो रहा है, आपको ट्रबल महसूस हो रहा है, आप परेशानी महसूस कर रहे हैं, तो आप यहाँ पे डायरेक्ट जाके अपनी परेशानी को पता कर सकते हैं कि आखिर क्या हो रहा है आपके कंप्यूटर के वॉल्यूम के सेक्शन में। सो ये हमारा था साउंड के आउटपुट के बारे में। जिसके बाद आता है हमारा इनपुट। सो इनपुट हम अभी जो कह रहे हैं अपने माइक के थ्रू जो कह रहे हैं, माइक्रोफोन के थ्रू जो हम कह रहे हैं, वो हमारे सिस्टम में जो हो रहा है वो क्या हो रहा है, आ, वो हमारे सिस्टम में क्या, तो वो आपको पता चल रहा है, सुनाई दे रहा है। तो वो आप लोग को देख सकते हैं कि जितना जोर मैं बोलूँगा उतना जोर से ये माइक्रोफोन का जो, ये माइक का जो ये बीम निकल रहा है वो क्या होगा, कम या ज़्यादा, कम या अधिक होगा, ठीक है। जिसके बाद अगर इसमें भी कहीं प्रॉब्लम होती है तो आप यहाँ ट्रबल सूट में आके अपने आप को मैनेज कर सकते हैं। और इस साइड में आप देख ही पा रहे होंगे कि get help and give feedback के बारे में है। जिसके बाद आता है नोटिफिकेशन एंड साउंड का एक्शन, नोटिफिकेशन एंड एक्शंस। तो यहाँ पे आपको बेसिकली नोटिफिकेशंस के बारे में कुछ कुछ मिलेंगे, जहाँ पे आप नोटिफिकेशंस को ऑन कर सकते हैं। और यहाँ पे और ज़्यादा कुछ तो है नहीं जिसे मैं आप लोग के लिए छोड़ दे रहा हूँ ताकि आप लोग इसे, इस सेक्शन को ओपन करें और इसके बाद आप लोग इसको अच्छी तरह से देखें। जिसके बाद पावर एंड स्लिप, यहाँ पे आप इसको सेट कर सकते हैं, जो कि मैंने पिछले वीडियो में भी ये, ये टर्म को बताया था कि पावर एंड स्लिप में क्या कर सकते हैं। स्क्रीन जो है on the battery power turn off after two minutes, ठीक है। इट मीन्स कि जब आपका बैटरी जो है वो शेविंग मोड में है, सो आपका जो पीसी जो है वो आपका जो कंप्यूटर जो है वो क्या हो जाएगा, दो मिनट में ही क्लोज हो जाएगा। और वो आ, आ, क्या हो जाएगा, वो पहले क्या होगा, स्लीप हो जाएगा। स्लीप होने के बाद क्या होगा, टेन मिनट में, सॉरी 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 यहाँ स्लीप का तो अलग से सेक्शन है। ये आपके जो है स्क्रीन को पावर ऑफ करने का बात कर रहा है। तो यहाँ अगर आपका जो पा, पावर बैटरी पावर जब ऑन होगा तो वो दो मिनट में ऑफ हो जाएगा, और जब बैटरी पावर ऑफ रहेगा, मतलब बैटरी पावर जब ऑन नहीं हुआ रहेगा, तब डे टेन मिनट से लेके अगर आप यूज नहीं करेंगे टेन मिनट तो वो क्या हो जाएगा, पावर ऑफ हो जाएगा। जिसके बाद स्लीपिंग मोड में भी कुछ वैसा ही है कि दो मिनट और इकतीस मिनट, ठीक है, इसे भी देख लीजिएगा। जिसके बाद आपका बैटरी का सेक्शन आता है। बैटरी के सेक्शन में थोड़ा सा खुलने में थोड़ा सा, हाँ, बैटरी का सेक्शन में आते हैं तो बैटरी के सेक्शन में आपको पता चलता है कि आपका बैटरी अभी कितने चार्ज्ड है सबसे पहले। उसके बाद आता है कि battery saver. So battery saver आप ऑन करना चाहते हैं, ऑफ करना चाहते हैं, यहाँ पे आपको मिलेगा, जिसको आप सेटिंग कर सकते हैं। सो आप अगर ऑलवेज करिएगा तो यहाँ पे आपको ये क्या हो सकता है कि बैटरी पावर जो है आपका वो हमेशा ऑन रहेगा। 50% में कीजिएगा, 50% में, 40% में कीजिएगा, सो 40% में ऑन हो जाएगा। जिसके बाद आपको बैटरी, उसके बाद आपका जो सेक्शन आता है ये आता है कि आपके कंप्यूटर या आपके स्क्रीन का जो है बैटरी यूज किसने किया है, आपके किस ऐप ने कितना ऐप यूज किया है। सो देखिए मेरा विंडोज़ एक्सप्लोजर है जो है वो 48% यूज किया है, विंडोज़ सर्च जो है 4% यूज किया है, यूज किया है, माइक्रोसॉफ्ट वन ड्राइव क्या किया है 6% यूज किया है। वैसे ही आपको देखने को मिल सकता है। जिसके बाद आता है स्टोरेज, जहाँ पे आपको पता चलेगा कि आखिर आप आ, कितना आपके ड्राइव में स्टोर किया हुआ है। ये लोकल डिस्क सी जो है उसमें आपका 181 जीबी जो है वो क्या हुआ है, कंजप्टेड है, यूज्ड सॉरी, इतना आपको मिलता है। और 54.3 जीबी जो मेरा कंप्यूटर का है जो है वो क्या है, वो मेरा यूज्ड हो चुका है, ठीक है। जिसके बाद और भी ऑप्शंस आते हैं जैसे view storage you usage on the other device drive. So इसमें जाइएगा तो आप अदर ड्राइव्स में भी पता चलेगा कि E drive, F drive, C, A drive, B drive जैसे आप नाम रख सकते हैं, उसमें आपको क्या मिला, ठीक है। टेबल्स में आएंगे तो आपको यहाँ पे कुछ इस तरह का सेक्शन मिलेगा, project projecting to the to this PC, यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आप लोग को देखने को मिलेगा। तो चलिए हम लोग फिर से होम वाले ड्राइव में आ जाते हैं और होम में आने के बाद यहाँ पे देखिए आपके पास इतने सारे हैं जिसमें time and language, phone, device, sorry, accounts, privacy, up, update security. जो मैं यहाँ पे आप लोग को वही वही बताऊंगा या मैं पहले बचा चुका हूँ उसे मैं यूज नहीं करूँगा, वो बता के मेरे पास टाइम बर्बाद नहीं करेंगे। तो आप अगर अपने कंप्यूटर के अपडेट सिस्टम को जानना चाहते हैं तो बेसिकली आपका कंप्यूटर सिस्टम क्या है, windows 10 है मेरा, जैसे मेरा windows 10 प्रो है, ठीक है। सो इसमें क्या होता है कि बहुत जल्दी जल्दी मेरे क्या होता है कि अपडेट्स आते रहते हैं। सो मैंने जैसे ही इसे अपडेट को प्रेस किया, मेरा अपडेट ऑन हो चुका है, ठीक है। और यहाँ पे आपको पता चलेगा कि आप अपडेट कैसे कर सकते हैं, कब करना है और किस समय करना है, वैसा ही कुछ है।
हाँ, डिलीवरी ऑप्टिमाइजेशन में क्या है, विंडोज़ सिक्योरिटी, विंडोज़ सिक्योरिटी जिसके बारे में मैंने पिछले वीडियो में बताया था। विंडोज़ सिक्योरिटी में ये क्या है, आपका एक एंटीवायरस के जैसा काम करता है, जिसमें अगर आपको ये डिटेक्ट करके बताता है कि आपके जो ब्राउज़र, आपके सॉरी आपके जो डिवाइस है उसमें क्या कहीं वायरस ये तो आ तो नहीं गया, या आपका अकाउंट जो है प्रोटेक्ट है कि नहीं, ठीक है, इन सभी को वो क्या करता है, बताता है आपको। शो जिसके बाद आप यहाँ पे आइएगा प्राइवेसी सेटिंग में। प्राइवेसी सेटिंग में आपको जनरल सेटिंग्स मिल जाएंगे, स्पीच सेटिंग्स मिल जाएंगे, इंकिंग एंड टाइपिंग पर्सनलाइजेशन मिल जाएंगे, ठीक है, एक्टिविटी, एक्टिविटी हिस्ट्री मिल जाएंगे। यहाँ पे आप एक्टिविटी हिस्ट्री को क्या कर सकते हैं, स्टोर क्लियर कर सकते हैं। यहाँ पे जैसे आप क्लियर कीजिएगा तो आपका एक्टिविटी यहाँ पे जो हो रहा है वो क्या हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। सो आई होप आप लोग समझ रहे होंगे। जिस सेक्शंस को मैंने छोड़ा है वो सेक्शंस आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। एक और सेक्शन जो है वो आपका नेटवर्क एंड इंटरनेट है, सो इसे मैं दिखा देना चाहूँगा। यहाँ पे मेरा क्या है कि फ़ोन का जो है मेरा वाईफाई हॉटस्पॉट जो है कनेक्टेड है, इसलिए मुझे ये दिख रहा है, ये सिस्टम आपको दिख रहा होगा वीवो नाइनटीन सिक्सटीन जो मेरे कंप्यूटर सॉरी मेरे मोबाइल स्मार्टफोन से यूज किया जा रहा है। तो ये आपका कुछ है आ, क्या है नेटवर्क एंड इंटर, इंटरनेट के रिगार्डिंग, ठीक है। और यहाँ पे कुछ और वैसा कुछ खास जानने के लिए नहीं है। सो, इसके बाद हम लोग क्या जानेंगे कि इसके बाद हम लोग सबसे पहले चलेंगे कि कंट्रोल पैनल में। कंट्रोल पैनल होता क्या है, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे लिख लेते हैं कंट्रोल सी, जैसे सी हम लोग लिखे तो कंट्रोल पैनल आ गया। सो कंट्रोल पैनल जब आया तो यहाँ आप जब ओपन कीजिएगा तो आपको ये कुछ इस प्रकार से दिखेगा। सो इसे क्या कर लेना है, सिंपली इसे क्या कर लेना है, आपको ये कैटेगरी जो है उसे लार्ज आइकन या स्मॉल आइकन में चेंज कर लेना है, जिसमें आप चाहिएगा उसमें चेंज कर लीजिएगा। और आपको यहाँ पे क्या मिलेगा, सो जितने भी आपके कंप्यूटर में कंट्रोल सिस्टम्स हैं उसमें आप क्या कर सकते हैं, कमांड कर सकते हैं, कुछ भी चेंजेस कर सकते हैं। सो क्या क्या कर सकते हैं, तो चलिए मैं आपको माउस में लेके चलता हूँ पहले। सो माउस में आप आइएगा तो यहाँ पे आपको कुछ सेटिंग्स मिलेंगे, जैसे बटन्स के रिगार्डिंग सेटिंग्स मिलेंगे। सो बटन बटन्स के रिगार्डिंग सेटिंग्स में क्या मिलेगा, डबल क्लिक स्पीड, देखिए स्पीड जो है कितना है, कितना कम करना है, ये टर्न ऑन क्लिक लॉक, यहाँ पे क्या ऑन करने का रहा है, टर्न लॉक को जो है क्लिक का लॉक जो है उसे ऑन करने का रहा है। तो enable to the highlight to the drag without handling down on the mouse buttons, ठीक है। जिसके बाद पॉइंट्स के बारे में बता रहा है, पॉइंट्स आप कैसा रखना चाहते हैं, ठीक है।
देखिए अगर आप ऐसा वाला रखना चाहिएगा तो आप ऐसा वाला रख सकते हैं, जैसे मैं दिखा रहा हूँ। देखिए मेरा जो कर्सर जो है वो कर्सर कुछ चेंज हो गया। अब ये कर्सर को मैं फिर से चेंज करके दिखा रहा हूँ। तो पॉइंटर में आएंगे, पॉइंटर में आने के बाद आप सिंपली नॉर्मल में रखिएगा तो फिर, और ओके प्रेस कीजिएगा तो फिर वही हो जा, नॉर्मल हमारा कर्सर जो है वो नॉर्मल हो गया, ठीक है। सो माउस के कुछ और फीचर्स जिसे मैं बता सकता हूँ, सो वो है व्हील्स। व्हील्स जो है वो आप कितने स्पीड में करना चाहते हैं और कितने कम रोल्स में करना चाहते हैं। हार्डवेयर में आइएगा तो आपका जो ये हार्डवेयर के बारे में बताएगा कि कौन सा माइक, सॉरी कौन सा आपका जो माउस है वो इसमें लगा हुआ है। प्रॉपर्टीज में आइएगा तो प्रॉपर्टीज इस माउस का क्या है प्रॉपर्टी बताएगा। और एक और ऑप्शन है जिसमें आप क्या कर सकते हैं कि विजिबिलिटी को आप क्या कर सकते हैं, इनेबल कर सकते हैं। जैसे देखिए मेरा जो विजिबिलिटी है कुछ इस प्रकार से दिख रहा है। देखिए ये कुछ शानदार लग रहा है कि क्या हो रहा है, एनिमेशन साथ में चल रहा है। सो क्या मैं इसी को रहने दूं? सो कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि क्या ये कैसा लगा आपको, ये जो पॉइंटर जो हो रहा है मुझे सही में आंख मेरे को न चमका दे रहा है। सो अगर इसके बाद ये कर दीजिएगा तो देखिए आपको क्या ऑप्शन मिलता है, जैसे दिखाता हूँ मैं। वैसा कुछ खास ऑप्शन तो मिला नहीं, खैर कोई बात नहीं। आ, इसे भी हम लोग क्या कर सकते हैं, कर देंगे, हाइड कर देंगे। और पॉइंटर व्हील को क्या कर रहा है, ये वो हाइड कर रहा है। सो इसको भी रहने दीजिए। और मैं जो मुझे दिखाना था वो कुछ ये था कि आप यहाँ पे चेंजेस कुछ भी ला सकते हैं। जैसे ये देखिए, क्या हुआ, पॉइंटर को क्या कर सकते हैं आप लोग, चेंज कर सकते हैं। देखिए ये क्या कर सकते हैं आप, पॉइंटर को क्या कर सकते हैं, चेंजेज ला सकते हैं पॉइंटर में, ठीक है। सो ये ऐसा कुछ है जिसे आप देख लेंगे अपने हिसाब से कि आपको क्या करना कैसे करना है। जिसके बाद यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस है जिसमें से मैंने साउंड ऑप्शन को पिकअप कर रहा हूँ। और यहाँ पे आपको क्या बताएगा कि आपका जो प्लेबैक में क्या है, स्पीकर लगा हुआ है या हेडफोन लगा हुआ है। तो यहाँ पे जब हेडफोन लगा हुआ रहेगा सो आपको क्या दिखेगा कि वहाँ पे एक ग्रीन मार्क मिलेगा। सो हेडफोन को आप जब मतलब आप अगर स्पीकर में काम कर रहे हैं तो आपका स्पीकर यहाँ पे दिखेगा, वहाँ पे ग्रीन मार्क दिखेगा। सो यहाँ पे जैसे मेरा दिखा रहा है कि माइक्रोफोन जो है मेरा वो भी मेरा जो मेरा वॉइस है वो रिकॉर्ड कर रहा है, और क्या है एक्सटर्नल माइक है वो भी मेरा वॉइस क्या है वो भी मेरा वॉइस जो है वो रिकॉर्ड कर रहा है। सो जिसके बाद साउंड में आइएगा तो आपको यहाँ पे बता देगा कि आप कैसा वाला साउंड डिफ़ॉल्ट रखना चाहते हैं अपने बैकग्राउंड में। जब आप कुछ गलत करते हैं तो एक साउंड का बीप प्रोड्यूस होता है जिसे आप चेक कर सकते हैं कि वो कैसा रखा है। जिसके बाद यहाँ पे और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, तो उन ऑप्शंस को मैं अभी नहीं बताऊंगा। और यहाँ पे आप फाइल एक्सप्लोजर के बारे में मैं थोड़ा सा बताना चाहूँ कि यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं कि अभी जैसे मैं क्या करता हूँ कि किसी ऑप्शन को खोलना है तो इसे मैं क्या करता हूँ, जैसे यहाँ पे नहीं, यहाँ पे तो आपको सिंगल क्लिक में खुल गया, बट अगर यहाँ पे हम लोग को खोलना है सिंपली यहाँ पे आइए और यहाँ पे किसी को खोलना है, मान के चलिए हमको ये फॉन्ट खोलना है। सो ये जो है हमारा जो SI computer का लोगो जो दिख रहा है उसे अगर हम लोग खोलना है तो हमें क्या करना होगा, राइट क्लिक करके ओपन को यूज करना होगा, ठीक है, ये ओपन करना होगा। But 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 wait, हम लोग क्या करेंगे, एक क्लिक में आप खोल के दिखाएंगे। क्या करेंगे अब हम लोग एक क्लिक में खोल के दिखाएंगे। शो कंट्रोल पैनल को ऑन करते हैं और फाइल कहाँ गए थे हम लोग, एक मिनट इसे हम लोग बड़ा कर लेते हैं और फाइल एक्सप्लोजर ऑप्शंस में आते हैं और खुल जा, हाँ। जिसके बाद यहाँ पे देखिए डबल क्लिक, आप I hope आप लोग को दिख रहा होगा यहाँ पे डबल क्लिक है और उसके ऊपर क्या है, single click to open an item point to select, ठीक है। सो सिंगल क्लिक जब कीजिएगा, underline icons titles consider by my browser, underlines icons style only when I point the, जैसे आप इस ऑप्शन को चूज करते हैं। सबसे पहले मैं दिखाता हूँ कि इस ऑप्शन के साथ क्या होगा। शो इसे हम लोग करते हैं ओके और चलते हैं हम लोग कहाँ पे, यहाँ पे। तो यहाँ पे आप लोगों को कुछ फर्क दिखा? हाँ, आप लोग को I hope फर्क दिख रहा होगा, जैसे कि मैं इसे करके दिखाता हूँ, ठीक है। इसमें क्या है कि आप एक क्लिक में खोल दिए, बस एक क्लिक, क्या चाहिए, बस एक क्लिक, किसी भी एक को ही क्यों, किसी को भी ऑन करके देखिए। जैसे हम लोग नोटपैड को ऑन करते हैं तो बस एक क्लिक किया, एक क्लिक करने के बाद ये हमारा ओपन हो गया। इसे हम लोगों ने कैसे किया, शो कंट्रोल पैनल में गए, कंट्रोल पैनल के बाद कहाँ पे गए थे, फाइल एक्सप्लोजर में गए थे। अब फाइल एक्सप्लोजर में जाने के बाद यहाँ जो आपका जनरल सेटिंग आता है वहाँ पे हम लोग क्लिक आइटम्स एज फॉलोज में गए। और उसके बाद वहाँ पे आपका क्या होगा, डबल, डबल क्लिक ऑप्शन जो होगा वो इनेबल होगा, वहाँ पे आपका ब्लू मार्क दिख रहा होगा, ठीक है। उसे हम लोग को क्या कर देना है, सिंपली सिंगल क्लिक में कन्वर्ट कर देना है। आ, उसके बाद ऊपर वाले को चूज कीजिए चाहे नीचे वाले को चूज कीजिए, बस ये अगर नहीं भी दिख रहा है तो कोई बात नहीं, वो कोई बड़ा बात इशू नहीं है, उसको रहने दीजिए। बट ये जो है आपको सिंगल क्लिक में ओपन करा देगा। अब, अब हम मैं बताता हूँ कि ये क्या है। Underline icon titles consist with my browser. देखिए इसमें क्या है कि आप जिस ब्राउजर को ओपन कर रहे हैं उसके नीचे क्या देख रहे होंगे कि लाइंस देख रहे होंगे, ठीक है, उसके नीचे लाइंस आ जा रहे हैं। बट, बट अभी यहाँ पे देखिए यहाँ पे मैंने जिसको भी आ, जिस ऑप्शन को मैं चूज कर रहा हूँ उस ऑप्शन में अंडरलाइन ना आने के बजाय उस सभी में क्या है, पहले से ही अंडरलाइन आए हुए हैं। ये ऑप्शन कहाँ से आया? सो ये ऑप्शन यही था। अगर इस ऑप्शन को आप इस ऑप्शन के जगह पे तब्दील कर देंगे, चेंज कर देंगे, सो यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। देखिएगा, हाँ देखिएगा, हम जिसको जा रहे हैं, जिसको छू रहे हैं, उसमें सिर्फ अंडरलाइन क्या हो रहा है, उसी में सिर्फ जा रहा है। सो ये एक हमारा बेसिक नॉलेज हुआ कंप्यूटर के एक्सप्लो फाइल एक्सप्लोजर का ऑप्शन में, जहाँ पे आप क्लिक को कैसे कर सकते हैं, कस्टमाइज कर सकते हैं अपने अनुसार, ठीक है। जिसके बाद आप क्या कर सकते हैं, उसके बाद व्यू में आ सकते हैं और व्यू में आने के बाद यहाँ पे भी आपको क्या मिलता है कि आप अपने फोल्डर्स को क्या कर सकते हैं, रीसेट कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं उन फोल्डर्स को। उसके बाद आपको यहाँ पे नेविगेशन पैनल्स मिलता है और भी बहुत कुछ, हाइड फाइल्स मिलता है, फाइल्स एंड फोल्डर्स का ऑप्शन मिलता है, जिसे मैं क्या करता हूँ आप लोग के लिए छोड़ देता हूँ और सर्च वाले ऑप्शन को भी आप लोग के लिए छोड़ देता हूँ। एक एक करके सारे ऑप्शंस को यूज कीजिए, क्योंकि आप जब तक अपने आप अपना कंप्यूटर या अपने लैपटॉप को नहीं छेड़ेंगे तब तक आप कंप्यूटर में एक्स्ट्रा नॉलेज गेन नहीं कर पाएंगे, ठीक है। सो ये है हमारा जो है कंट्रोल पैनल के कुछ सेटिंग्स हैं जिसे मैंने बताया, और एक सेटिंग जो कि ये है BitLocker device drive. So BitLocker drive basically होता क्या है? सो बेसिकली बिट लॉकर ड्राइव होता है एक लॉकर जो कि आप अपने ड्राइव में लगा सकते हो। अब ड्राइव में लगाने का मतलब इट मीन्स कि ये जो आपका ड्राइव जो दिख रहा है ये सबको हम लोग क्या कहते हैं, ड्राइव्स कहते हैं, ठीक है। C drive, E C F G H, इसे इसके नाम को हम लोग तो आराम से इजीली चेंज कर सकते हैं रीनेम करके। यहाँ पे आप ई लिख दो, जो लिखने का मन कर रहा है वो लिख दो, कोई दिक्कत नहीं है, आपका जो ड्राइव है उसका नाम चेंज हो जाएगा, ठीक है। सो इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं कि इसमें हम लोग लॉक लगा सकते हैं और आपके अलावा कोई और उसका यूज नहीं कर सकता है, ठीक है। मतलब जिस जो पासवर्ड देगा उस वही यूज कर सकता है और जो पासवर्ड नहीं देगा वो कभी भी यूज नहीं कर सकता है, बिल्कुल आपके कम, मोबाइल के जैसा, आपके मोबाइल के स्क्रीन लॉक के जैसा, ठीक है। जिसके बाद यहाँ पे एक फ़ॉन्ट का भी ऑप्शन आता है, जहाँ पे आप जहाँ पे आपके कंप्यूटर में जितने भी इंस्टॉल्ड इंस्टॉल्ड क्या फ़ॉन्ट्स होंगे वो क्या होंगे, दिखे रहे होंगे आपको, ठीक है। ये सब फ़ॉन्ट जो है आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल्ड है। जिसके बाद मैं आप लोग को ले चलता हूँ आज कुछ ऐसे जगह जहाँ से आप अपने कंप्यूटर को क्या कर सकते हैं, तेज कर सकते हैं। अपने कंप्यूटर का स्पीड अगर थोड़ा सा भी लो हो गया है, आप चाहते हैं कि अपने कंप्यूटर को थोड़ा सा बूस्टअप करें ताकि वो फिर से पुराने जैसा स्पीड चल पाए, सो आप पहले चेक कीजिएगा कि आपके जो डिस्क क्लीनर क्लीन अप है जो है डिस्क डिस्क क्लीनअप जो है इसे क्या कीजिएगा, आप सर्च कीजिएगा अपने डिस्क क्लीनर को, क्या कीजिएगा, सर्च कीजिएगा रन वाले ऑप्शन में या फिर सर्च वाले ऑप्शन में, और यहाँ पे आपको एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, disk clean up drive section. So ये सेक्शन जो है आप यहाँ से ला सकते हैं और इसके अलावा भी आप एक जगह से ला सकते हैं, वो क्या है आपका दिस पीसी या फिर आपका my computer. So my computer में जाने के बाद इसे हम लोग बस पहले बंद कर देते हैं, और माई कंप्यूटर में जाने के बाद आपके पास एक ऑप्शन आता है, कहाँ गया कहाँ गया, आपके पास यहाँ पे एक ऑप्शन आता है, वो कहाँ गया यार, सॉरी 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 कुछ गलत कर रहे हैं। यहाँ पे आइएगा व्यूज में, हाँ यहाँ पे आइएगा, सॉरी मैंने थोड़ा सा गलत बताया। यहाँ पे आप डायरेक्ट आए तो उसके बाद क्या कीजिएगा, आप कहाँ पे आइएगा, आप आइएगा, फिर से मैं बताता हूँ, फिर से बताता हूँ, चलिए कोई दिक्कत नहीं है, मैं फिर से बताता हूँ। दिस पीसी में आने के बाद, दिस पीसी में आने के बाद यहाँ पे व्यूज में आना है और कंप्यूटर में व्यूज कंप्यूटर, कुछ तो गलत हो रहा है, सिस्टम प्रॉपर्टी, अभी कुछ देर पहले आपको ऑप्शन शो हो रहा था, बट क्यों नहीं हो रहा है ऑप्शन शो? हम लोग का, हम लोगों ने हाइड कर दिया क्या गलती से? अच्छा कोई बात नहीं, इसे अगर हम लोग हाइड कर दिए हैं सो इसे मैं बाद में आ, फिर से एक डेडिकेटेड वीडियो में यहाँ वाला दिखा दूंगा, क्योंकि अभी मुझे मिल नहीं रहा है। सो आप सीधे सर्च वाले ऑप्शन में जाइएगा और डी लिखिएगा तो आपको शायद डिस्क देखने को मिल जाएगा। यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, सारे डिस्क को क्या कर सकते हैं, क्लीन कर सकते हैं। सिलेक्ट कीजिएगा, ओके कीजिएगा और आपको यहाँ पे क्या मिल जाएंगे, रिसाइकल बिन्स या फिर जितने भी फोल्डर्स हैं जहाँ पे आप अनयूजुअल चीज़ें आपके पड़े हुए हैं, जो आपके ब्राउज़र को लगता है कि अनयूजुअल है, उसे आप क्या कीजिएगा, क्लीन कर सकते हैं। तो देखिए अगर आप इसे ओके करने के बाद कुछ इस प्रकार का डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाता है, जिसमें आपके कंप्यूटर के जो भी सारे जंक फाइल्स हैं वो सब क्या होंगे, सो क्लियर होंगे। सो आई होप आप लोग को समझ में आ रहा होगा कि डिस्क क्लीनअप क्या है। सो ये हमारे देखिए, ये अब मेरा ऑन होके आ गया है। डिलीट फाइल्स, ये देखिए फिर से मेरा एक बार फिर से ओपन हुआ। आपको दो बार देखने को मिल सकता है अगर आपके जो फाइल्स जो हैं वो अधिक हैं। सो इसे हम लोग बैकग्राउंड में चलने देते हैं और हम लोग अगले बार चलते हैं कि सिस्टम की प्रॉपर्टीज़ के बारे में। मान के चलिए सपोज दैट कि आपको अपने सिस्टम के बारे में पता नहीं है, या सपोज दैट आपका फ्रेंड ने नया कंप्यूटर या लैपटॉप लिया और उससे भी आप, उसे आप जानना चाहते हैं कि उसका सिस्टम क्या है, कौन सा है, वो आपको झूठ बता रहा है। सपोज दैट वो आपको झूठ सिस्टम के बारे में बता रहा है, सो आप जानना चाह रहे हैं कि वो सिस्टम आखिर कौन सा है। सो आप सिंपली जाइएगा दिस पीसी में या Windows 7 में, आप कहीं भी जाके आप क्या कीजिएगा, यहाँ पे आपको एक प्रॉपर्टीज का ऑप्शन मिल रहा होगा। यहाँ प्रॉपर्टीज में आइएगा तो आपको क्या होगा, ये डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, जहाँ पे आपको क्या मिलेगा। सो यहाँ पे आप इंफॉर्मेशन, बेसिक इंफॉर्मेशन क्या मिल सकता है आपके कंप्यूटर के बारे में मिल सकता है कि आपका कंप्यूटर में कौन सा सॉफ्टवेयर लगा हुआ है। तो हमारा कंप्यूटर में कौन सा सॉफ्टवेयर लगा हुआ है, तो Windows 10 प्रो लगा हुआ है, Windows 10 से थोड़ा सा ऊपर, ठीक है। और इसका प्रोसेसर क्या है, इंस्टॉल्ड मेमोरी फोर जी बी का है, जिसमें कि यूजेबल क्या है three point eighty, three point eight zero G B क्या है वो हम लोग यूज कर सकते हैं। सिस्टम टाइप क्या है, sixty four bits operating system, X sixty four based processor, pen and touch, no pen and touch input is available in this device, ठीक है। इसमें हमारा क्या है, ये हमारा टच पैड नहीं है, इसमें हम लोग पेन से इसे क्या कर सकते हैं, टच नहीं कर सकते हैं। सो वैसा ही कुछ कुछ चीज़ें हैं जो आपको सीखने ज़रूरी है। यहाँ पे आपको डिवाइस मैनेजर के बारे में पता चलेगा, रिमोट सेटिंग्स के बारे में पता चलेगा, सिस्टम प्रोटेक्शंस के बारे में पता चलेगा और एक एडवांस सिस्टम सेटिंग्स के बारे में पता चलेगा। सो आप धीरे धीरे करके इसे आप लोग देख लीजिएगा ताकि आप लोग का जो कंप्यूटर का नॉलेज हो वो क्या हो सके, बूस्ट हो सके। सो यही प्रॉपर्टी है जो कि आप यहाँ से खोल सकते हैं। सिंपली आप इसे कहाँ से एक और जगह से खोल सकते हैं, तो यहीं पे आने के बाद यहाँ पे आपको सिस्टम प्रॉपर्टीज दिख रहा होगा, इसे क्या कर सकते हैं आप डायरेक्ट डबल क्लिक करने के बाद आप एक सेटिंग के ऑप्शन में आएंगे। सो यहाँ पे भी आपको क्या मिलेगा, सिस्टम के प्रॉपर्टीज के बारे में देखने को मिलेगा। सो वेट कीजिए, अरे खुल जा, क्या हो गया, ये शर्मा कह रहा है, हम लोग का ज़्यादा ओपन हो गया क्या, इसके वजह से हम लोग का स्लो काम कर रहा है, छोड़ दो उसे। अच्छा कोई बात नहीं, हम लोग यहाँ पे डायरेक्ट कहाँ जाते हैं, तो डायरेक्ट यहाँ आके हम लोग सेटिंग ओपन कर लेते हैं और यहाँ पे क्या लिख सकते हैं कि अबाउट, क्या लिख सकते हैं, अबाउट द पीसी, ठीक है, पीसी के बारे में हम लोग देख सकते हैं। सो अबाउट द पीसी जब जानिएगा तो यहाँ पे आपको अबाउट द पीसी के बारे में बताएगा, जो कि आपको वहाँ पे भी बता रहा था कि आपका पीसी जो है क्या है, उसमें कौन सा बिट्स लगा हुआ है, कौन 64 बिट्स operating system लगा हुआ है कि क्या लगा हुआ है, आ, उसका जो टच पैड है वो क्या टच पैड है या फिर टच डिस्प्ले जो है वो टच पैड नहीं है, ठीक है।
एक मिनट, नो पेन और touch pad input, okay okay okay. So आप यहाँ से आप अपने कंप्यूटर का नाम रीनेम कर सकते हैं, चेंज कर सकते हैं, जैसा आपको मन करे वैसा आप नाम इसका रख सकते हैं, ठीक है। तो आज का वीडियो हम लोग यहीं तक रखते हैं और कल के वीडियो में फिर मिले। उससे पहले आप लोगों को बता देना चाहता हूं कि ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा वो कमेंट बॉक्स में बताएं। और आप लोग का एग्ज़ाम आई थिंक मैं कल लूँगा या परसों लूँगा, तो एक छोटा सा वीडियो बना के आप लोगों को बता दिया जाएगा कि आप लोगों का एग्ज़ाम कब लिया जा रहा है। सो एग्ज़ाम होने के लिए आप लोग तैयारी करें और हमारा जो है पीडीएफ वो तैयार हो रहा है। सो वो पीडीएफ जैसे ही तैयार होगा सो मैं उसे अपने वेबसाइट में अपलोड कर दूंगा, जहां से आप जाके बाय कर सकते हैं या फ्री जो पीडीएफ्स हैं वो पीडीएफ्स को आप क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं। कुछ पीडीएफ्स हैं, प्रो पीडीएफ्स हैं, जिसमें आप लोग को पूरा डिटेल में बताया गया है कि आप कैसे उसकी तैयारी करें, आपको कंप्यूटर के बारे में सारे नॉलेज, operating system, फंडामेंटल्स, इसके बहुत सारे फीचर्स को आप लोग को दिखने को मिलेगा। सो जो हमारे प्रो पीडीएफ्स हैं, जो हमारे एडवांस पीडीएफ है, जिसे आप लेंगे तो आपका कहीं ना कहीं बेहतर रिजल्ट हो सकता है। और ना सिर्फ इन एग्ज़ाम बट आप लोग क्या आगे जब कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम कंप्यूटर के रिलेटेड अगर फेस कीजिएगा तो आप क्या कर सकते हैं, उसके पढ़ के भी आप एग्ज़ाम दीजिएगा तो आई होप आप लोग 100 अप टू 100 स्कोर कर सकते हो, क्योंकि सारा जो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं वो वहीं से पूछे जाते हैं। तो हम लोग अभी जस्ट बिल्ड कर रहे हैं उसे, सो धीरे धीरे हम लोग उसे जब हमारा बिल्ड हो जाएगा तो आप लोग को वो क्या मिल जाएगा, आप लोग को डिस्क्रिप्शन में उसको मिल जाएगा। और फ्री पीडीएफ भी आप लोग को मिलेगा, जो कि अलग वेबसाइट में मिलेगा और ये अलग वेबसाइट में मिलेगा, क्योंकि फ्री पीडीएफ में क्या होगा, थोड़ा सा एड्स चलने का दिक्कत रहता है। तो आपको मैं प्रीफर करूँगा कि आप क्या कीजिए, वेबसाइट वाले पीडीएफ में के तरफ फोकस कीजिएगा, क्योंकि वो सबका रेट जो है मैं आश्वासन दे सकता हूँ कि हर एक से हर एक सिस्टम से, इट मीन्स कि आप कहीं अगर ऑफलाइन कर रहे हो, ऑनलाइन कर रहे हो कहीं पे और आप पीडीएफ ले रहे होंगे तो आपको अगर पीडीएफ का रेट हंड्रेड रुपया लग रहा होगा ना, तो मैं उसे क्या करूँगा, उसमें कहीं ना कहीं उससे ज़्यादा छूट दूंगा, क्योंकि हमें आज यहाँ पे आप लोग को पढ़ाने के लिए नहीं बल्कि गरीब के बच्चों को भी पढ़ाने के लिए बैठा हूँ। सो उन बच्चों को भी मुझे वहीं तक लेके जाना है जो कि पैसे अफोर्ड नहीं कर सकते, क्योंकि जो पैसे अफोर्ड नहीं कर सकते हैं उनके बारे में मैं भी जानता हूँ, क्योंकि मैं भी सफ़र कर चुका हूँ और मैं भी अभी सफ़र करता हूँ। सो आप लोग के लिए ही मैं ये कंप्यूटर चैनल क्रिएट किया हूँ। तो नीचे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि हमारा ये चैनल कैसा ग्रो हो रहा है और आप लोग को कैसा लग रहा है ये चैनल के वीडियोज को देखने के बाद, ये क्लास आप लोग के लिए कैसा लग रहा है। और लाइक को करके अपने अटेंडेंस को बनाते चलिएगा। और आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं और मिलते हैं कल के वीडियो में या अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।